फ्रेंड्स, हम हाफ़ पैकेट करेले का यूज़ करेंगे। ये हाफ़ पैकेट है। सारे करेले हम प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रोज़न करेले हैं ये। आप चाहें तो फ्रेश करेले भी ले सकते हैं, उसमें भी प्रोसीजर यही होगा। इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे ताकि करेलों से जो कड़वापन है वो निकल जाए। एक टीस्पून नमक ला से मैरिनेट करें करेलों को नमक के साथ पंद्रह मिनट छोड़ दें। एक टीस्पून urad dal, एक टीस्पून chana dal लिए मैंने, एक टीस्पून cumin seeds, एक टीस्पून sesame seeds, तिल के सीड हैं, जीरा है, एक टीस्पून धनिया के सीड्स और एक टीस्पून मेथी दाना, दो बीस almonds हैं, चार सूखे लाल मिर्चें। तो अब हम इन सबको ड्राई रोस्ट करेंगे, भून लेंगे सारे सूखे मसालों को एक से दो मिनट तक, ताकि इससे खुशबू अच्छी आए। मसाला जलना नहीं चाहिए। अच्छे से मसाले को पका लें, एक से दो मिनट तक भून लें मसाले को और इसे पकने दें मसाला। अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। जो हमने ये मसाला रोस्ट किया था, भून लिया था, अब ये सारा हम ब्लेंड करेंगे पाउडर में। तो ये मैं पूरा डाल देती हूँ ब्लेंडर में। ये देखें मैंने पूरा डाल दिया। अब हम इसे पीस लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे पाउडर को, पूरा पाउडर बना लें इस मसाले का। जो हमने शुरू में मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स जो बताए थे सबको हमने भून लिया, फिर इसका पाउडर बना लिया। अब ये है एक टीस्पून urad dal, एक टीस्पून chana dal, एक टीस्पून urad dal, one by four teaspoon राई, one by half teaspoon cumin seeds और वन टीस्पून लहसुन है, वन बाय फोर टी स्पून हींग है, एक वन बाय फोर टी स्पून अदरक का पाउडर है। अब प्लेट में हम फ्राइंग पैन में डालेंगे एक चौथाई कप जितना तेल, वन बाय फोर कप जितना तेल डालेंगे हम इसमें, और फिर हम इसमें ये सारे रेड डिश वाले इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। urad dal, chana dal, अदरक, लहसुन, जीरा, हींग, cumin seeds, ये मेथी दाल, सॉरी राई, ये सब हम इसमें डाल देंगे। इसको पका लेंगे, भून लेंगे एक मिनट के लिए, इसको भून लें। अब हम दो प्याज लेंगे कटे हुए। अब हम इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। भून लें प्याज को अच्छे से। जब प्याज जब तक अच्छा गोल्डन ब्राउन नहीं होगा तब तक ग्रेवी का मज़ा नहीं आएगा। तो जब भी प्याज बनाएं हमेशा उसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन फ्राई करें। अच्छे से प्याज को पका लें पहले, थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहें। ये फिंगर स्लाइसेस में मैंने प्याज को काटा है और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे। और जब तक प्याज फ्राई होता है तब तक हम करेलों से अब पानी निकाल लेते हैं। पंद्रह मिनट हो गए करेलों को मैरिनेट करके हुए। अब हम सारे करेलों से पानी निचोड़ लेंगे। तो ये देखें सारे करेलों से मैंने पानी निचोड़ दिया। निचोड़ लें सारे करेलों से पानी। ये देखें मैंने पानी निचोड़ लिया सारे करेलों से। ये देखें सारे करेलों से पानी निचोड़ लें।
पानी निचोड़ेंगे क्योंकि तेल गरम करने के लिए रखा है, फिर हम करेलों को फ्राई करेंगे, इसीलिए पहले पानी निचोड़ लें। इससे कड़वापन भी कम होता है और फ्राइंग के वक्त ज़्यादा पानी भी नहीं उछलेगा, तेल नहीं उछलेगा ज़्यादा। तो अब हम इसे हाई फ्लेम पे, मीडियम टू हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेंगे या इतना फ्राई करें कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। दूसरे पैन पे मेरा प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो रहा है, फ्राई हो रहा है। दूसरे पैन पे मैंने प्याज को रख दिया है। तो अब हम इसे प्याज करेलों को पका लेते हैं, गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेते हैं। थोड़ी थोड़ी देर में चमचा हिलाते रहें और पकाते रहें करेलों को। ये देखें, मैं थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाती रही हूँ। ये फ्राई हो गए, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखें, जब ऐसे गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब करेलों को निकाल लें प्लेट में। तो ये मैं सारे करेले निकाल लेती हूँ प्लेट में। गोल्डन ब्राउन फ्राई हो गए हैं करेले, इन्हें निकाल लें प्लेट में। तो अब हम देखते हैं प्याज हमारे कहाँ तक पहुँचे। जब प्याज का ऐसा कलर आ जाए, इतने तक फ्राई हो जाए, तभी हम इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए करेले। ओनियन गोल्डन ब्राउन हो गए हैं फ्राई, अब करेले डालेंगे, एक कप पानी डालेंगे, मिक्स करें करेलों को प्याज के साथ। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी, पूरा एक कप पानी डाल दिया मैंने, इसे मिक्स कर लिया। थोड़ा सा ऐसे बॉयल आने दें पानी में, थोड़ा ऐसे पका लें। अब हम इसमें ब्लेंड किया हुआ पाउडर डालेंगे, जो शुरू में हमने पाउडर ब्लेंड किया था। एक टेबल स्पून डालना है, पूरा मसाला नहीं डालना है, सही है, वरना ज़्यादा तेज़ हो जाएगी सब्ज़ी और मिर्चें भी ज़्यादा लगेंगी। एक टेबल स्पून डाल दें, ज़्यादा अगर डालना चाहें तो दो टेबल स्पून, उससे ज़्यादा नहीं। एक टेबल स्पून इमली का गूदा डालेंगे, tamarind pulp, half tea spoon नमक डालेंगे और हाफ़ टी स्पून चीनी डालेंगे इसमें। अब हम हाफ़ टी स्पून चीनी। अब हम इसे चार से पाँच मिनट पकाएंगे, मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट भून लें, फिर हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। चार से पाँच मिनट इसको पका लें। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। इमली की वजह से कलर कितना अच्छा आया है। तो अब हम इसको सर्व करते हैं। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। Thank.